हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। मैं शोभराज आप सभी का स्वागत करता हूं इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SkyGyan. आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को मतदान के समय पीठासीन को जो डायरी भरनी होती है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। बहुत ही इम्पोर्टेंट और ये फॉर्मेट है, प्रारूप है जिसको भरना होता है पीठासीन को, जिसको हम पीठासीन डायरी के नाम से जानते हैं। डायरी का नाम सुनते ही आपके दिमाग में एक डायरी की इमेज बन जाती है और आप अपने थैले में एक डायरी ढूंढने लगते हैं। लेकिन आपको बता दूं, ये डायरी किसी डायरी की तरह नहीं होती है। ये दो पन्नों की या चार पेज की एक रिपोर्ट होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें ये ऊपर चौदह में इसको भरा जाना होता है। ये डायरी जो होती है मतदान मशीन के साथ जमा की जाती है। ये डायरी बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, इसको कई स्तरों पर चेक करने के उपरांत ही इसको जमा किया जाता है, ठीक है। प्रत्येक बिंदु और कॉलम को जो भरे जाने हैं वो बहुत ही स्पष्ट होने चाहिए। ये जो भी बिंदु हो, जिस समय की सूचना हो उसको उसी समय इसमें इसको भरनी चाहिए, ठीक है। अब देखते हैं pithaseenkidairy में क्या-क्या हमें एज पीठासीन भरना होता है। सबसे पहले निर्वाचन क्षेत्र का नाम, ठीक है, क्षेत्र का नाम यहाँ भरना है। मतदान की तारीख क्या है वो भरनी होती है और मतदान केंद्र की संख्या यहाँ भरनी होती है। अब ये मतदान केंद्र कहाँ स्थित है ये भरना है, क्या वो शासकीय या अर्धशासकीय बिल्डिंग में है वो यहाँ लिखना है। निजी भवन है तो उस भवन का नाम लिखना है। अस्थायी कोई संरचना बनाई गई है तो उसको यहाँ पर लिखना है। फिर नेक्स्ट पॉइंट होता है कि अगर कोई स्थानीय रूप से भर्ती किया गया है मतदान अधिकारी तो उसकी संख्या यहाँ पर लिखनी है, ठीक है। सम्यक रूप से नियुक्त मतदान अधिकारी की अनुपस्थिति में नियुक्त मतदान अधिकारी का कारण यहाँ लिखना है। यहाँ पर किस कारण से आपने जो नया मतदान अधिकारी नियुक्त किया है वो लिखना है, ठीक है। अब मतदान मशीन के बारे में पॉइंट सिक्स भरना है यहाँ पर कि उपयोग में लाई गई सीयू की संख्या, यहाँ पर संख्या लिखनी है, एक या दो आपने यूज़ की। फिर उसकी क्रम संख्या लिखना है, मतलब सीयू का जो सीरियल नंबर होता है वो आपको यहाँ भरना होता है, ठीक है। उपयोग में लाए गए मतदान यूनिट की संख्या, कितनी मतदान यूनिट को आपने यूज़ किया है, एक या दो, ये भरना है। फिर उस मतदान यूनिट की क्रम संख्या सारी भरना है यहाँ पर, ठीक है। क्रम संख्या मतलब सीरियल नंबर आपको डालना है। उपयोग में लाए गए वीवीपैट की संख्या, कितने वीवीपैट आपने यूज़ किए, एक दो तीन, ये भरना है। उन वीवीपैट्स की यहाँ पर सीरियल नंबर आपको भरना है। फिर आपने जो पेपर सील आप यूज़ किए हैं उसकी संख्या एक यूज़ की है, दो यूज़ की है, तीन यूज़ की है, या फिर अब उसके बाद उन सीरियल जो पेपर सील यूज़ की है उनकी सीरियल नंबर आपको यहाँ भरना है, ठीक है।
फिर आपने, आपको कितने स्पेशल टैग दिए गए हैं, एक, दो या तीन, ये भरना है। फिर आपको प्रदान किए गए विशेष टैग की क्रम संख्या, इन जितने विशेष टैग दिए गए हैं उनके यहाँ पर सीरियल नंबर आपको भरना है। फिर उसके बाद आपने कितने स्पेशल टैग यूज़ किए तो उसके यहाँ पर संख्या भरनी है, एक, दो या तीन जो यूज़ किए हैं, और फिर उसके बाद उनका सीरियल नंबर। फिर उपयोग में न लाए गए या फिर वापस किए गए स्पेशल टैग का क्रम संख्या, यहाँ पर क्रम संख्या भरना है, एक, दो या तीन, ठीक है। पॉइंट नंबर आठ में है ऐसे अभ्यर्थियों की संख्या, हमें संख्या भरनी, ठीक है, जिन्होंने मतदान केंद्र पर मतदान अभिकर्ताओं नियुक्त किए हैं, ठीक है। <clears throat> अभ्यर्थियों की संख्या जिन्होंने मतदान केंद्र पर मतदान अभिकर्ता नियुक्त किए हैं, यहाँ पर आपको संख्या भरनी है, ठीक। मतदान के प्रारंभ में उपस्थित मतदान अभिकर्ताओं की संख्या, शुरू में कितने एजेंट थे यहाँ पर, एक, दो या तीन, जितने भरना है वो। जो लेट आए हैं उनकी संख्या यहाँ पर भरना है, ठीक है, लेट जो आए कौन, अभिकर्ता। मतदान की समाप्ति पर कितने अभिकर्ता उपस्थित थे, यहाँ पर संख्या भरनी है। मतदान केंद्र पर नियत मतदाताओं की कुल संख्या, कितने मतदाता अलॉट है उस बूथ पर, वो यहाँ पर लिखना है। टोटल मान लीजिए 600 या 700 जो आपको मिले हों। निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति के अनुसार मत देने के लिए अनुज्ञात किए गए निर्वाचक, मतलब कितने निर्वाचकों जो मतदाता हैं उनको आपने अलाउ किया। मतलब अगर आपके पास 1200 मतदाता लिस्ट में है तो आपने वहाँ पर कितने आए, सपोज 700 आए तो आपको यहाँ 700 लिखना है। ऐसे निर्वाचकों की संख्या जिन्होंने वास्तव में मतदाताओं के रजिस्टर के अनुसार मत दिया, तो ये भी आपको वही लिखना है। मत सत्रह ए में कितने आपने नाम नोट किए हैं वो यहाँ पर लिखना है। मतदान मशीन के अनुसार रिकॉर्ड किए गए मतों की संख्या, मशीन में कितने मतदान पड़े, जाहिर सी बात है जितने सत्रह ए में होंगे उतने ही मशीन में भी पड़े होंगे, ठीक है। ऐसे मतदाता संख्या जिन्होंने मत देने से उन मना कर दिया तो यहाँ पर लिखना है एक, दो या तीन, ठीक है। बाद में यहाँ पर प्रथम मतदान हस्ता अधिकारी के हस्ताक्षर और मतदाता के रजिस्टर के प्रभारी का हस्ताक्षर, ठीक है, मतलब ये पी ओ वन का हस्ताक्षर और यहाँ पर पी ओ टू के हस्ताक्षर होंगे। फिर अगला पॉइंट आता है ग्यारह नंबर, निर्वाचकों की संख्या जिन्होंने मत दिए, इसमें पुरुष कितने थे, महिला कितने थे और टोटल, ठीक है। चैलेंज मत कितने थे यहाँ पर ये लिखना है। उसके बाद कितने आपने you, use किए, कितने अस्वीकृत किए और रकम कितनी जमा की आपने, ये सब यहाँ भरना है।
उन व्यक्तियों की संख्या जिन्होंने ईडीसी प्रस्तुत की है, ठीक है, वो यहाँ लिखना है संख्या, ठीक है, वन टू या थ्री जितने भी हो। विदेशी मतदाता कितने थे वो भरने हैं। उन निर्वाचकों की संख्या जिन्होंने साथियों की सहायता से मतदान किया, मतलब जैसे अंधे अशक्त लोग हैं उन्होंने अपने साथी के साथ आए और वोट किया, तो ऐसे दो चार छः जितने भी हो वो यहाँ भरना है। प्रॉक्सी मतदान कितने हैं वो भरना है यहाँ पर, और टेंडर वोट्स कितने पड़े, बैलेट से आपने कितने वोट डाले वो यहाँ पर भरना है, ठीक है। फिर निर्वाचकों की <coughs> संख्या जिनसे उनकी उम्र के बारे में घोषणाएं प्राप्त की, मतलब आप ऐसे निर्वाचक जिनसे आपने एज वाला सर्टिफिकेट भरवाया वो यहाँ संख्या भरनी है। इन्होंने ऐसी घोषणा करने से इनकार किया, ऐसे निर्वाचक जिन्होंने मना कर दिया वो संख्या भरनी है। क्या मतदान स्थगित करना आवश्यक था, अगर मतदान स्थगित हुआ है तो ऐसा किस रीज़न से हुआ, यहाँ पर आपको रीज़न लिखना है, ठीक है। अब आपको बताना है हर दो घंटे पर सात से नौ के बीच में कितने वोट पड़े, नौ से ग्यारह के बीच में, ग्यारह से एक, एक से तीन, तीन से पाँच और फिर लास्ट में लास्ट घंटे में कितने टोटल वोट पड़े यहाँ पर बताना है। मतदान समाप्त होने के समय दी गई पर्चियाँ, मतलब अगर छः बजे कोई छः बजे के बाद भी लाइन लगी है तो कितने आपने पर्ची काटी वो यहाँ पर लिखना है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि कोई अपराध हुआ है तो वो लिखना है। अब अपराध में क्या मामला है, कितनी संख्या के अपराध हुए लिखना है। जैसे मतदान केंद्र से 100 मीटर की दूरी के भीतर में मत संयाचना, वो लिखना है कितने हुए, मतदाताओं द्वारा प्रतिरूपण कितने हुए, मतदान केंद्र पर किसी सूचना की सूची को या अन्य दस्तावेज के कपटपूर्वक बिगाड़ना या नष्ट करना वो कितने कांड हुए, मतदाताओं को कितने कितने मतदाताओं को रिश्वत दी ऐसे कितने केस आए, मतदाताओं और अन्य व्यक्तियों को भयभीत करने का कितना केस आया और मतदान केंद्र पर कब्जा करने के कितने केस आए, ये सब यहाँ भरना है आपको। क्या निम्नलिखित कारणों से मतदान में विद, विद, मतलब विघ्न या बाधा उपस्थित हुई? <clears throat> बलवा की वजह से हुआ तो यहाँ पर लिखना है, खुली हिंसा की वजह से हुआ तो लिखना है, प्राकृतिक विपत्ति, मतलब इनमें से कौन सी वजह से मतदान में विघ्न या बाधा उपस्थित हुई वो लिखना है आपको, ठीक है। क्या मतदान केंद्र पर उपयोग में लाई गई किसी भी मतदान मशीन को पीठासीन अधिकारी की अभिरक्षा में अवैधानिक रूप से छीन कर ले जाया गया, हाँ या नहीं, ठीक है, ये भरना है। आकस्मिक या जानबूझकर गुम या नष्ट करके किया गया, हाँ या नहीं। नुकसान पहुंचाकर छेड़छाड़ करने में मतदान को दूषित किया गया, हाँ या नहीं, ये सब भरना है, ठीक है। चौबीसवां पॉइंट है, अभ्यर्थियों या अभिकर्ताओं द्वारा गंभीर शिकायतें अगर हैं कोई तो वो लिखना है। विधि व्यवस्था को भंग करने संबंधी कितने मामले आए, मतदान केंद्र पर की गई त्रुटियाँ या की कोई रिपोर्ट हो तो वही लिखना है। क्या आपने मतदान के प्रारंभ में पूर्व और यदि आवश्यक हो तो मतदान के बीच जब किसी नए मतदान मशीन को उपयोग किया गया तो उसके उपयोग में लाने वाले पूर्व तथा मतदान की समाप्ति पर जो आवश्यक घोषणाएँ की आपने की तो आपको लिख देना है हाँ, ठीक है। फिर यहाँ पर आप अपना स्थान लिख दीजिएगा, तारीख डालिएगा, डेट, और फिर आप लास्ट में यहाँ पर साइन कर देंगे। तो ये इतने पॉइंट्स होते हैं कि इसमें pithaseenkidairy में, ठीक है, जिसको आपको भरना होता है, ठीक है। pithaseenkidairy जिसको हम सोचते हैं कि ये डायरी है, नहीं ये डायरी नहीं है, ये चार पन्ने का एक प्रारूप होता है, ठीक है। तो I hope आपको pithaseenkidairy में आइडिया हो गया होगा डायरी के बारे में। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए और वीडियो शेयर करना ना भूलिए, ठीक है। Thank you very much.